तो ये देखो प्यारे बच्चे, इस वाले क्वेश्चन को देखो, ये एक आई है, ठीक है ना, आंखें तेरी कितनी हसीन, तो ये अंदर की आंख है, ठीक है ना, ये ऐसे दिखाया गया है, बाहर पार्ट का ये वाली जो है कॉर्निया है। चलो सवाल करते हैं, इमोशंस में नहीं पढ़ते हैं, ठीक है। तो ये एक नॉर्मल आई है, नॉर्मल आई समझ रहे हो, इंसान नॉर्मल है तो आई भी नॉर्मल है। तो यहाँ से cornea of eye provide converging power of 40 diameter, ठीक ना। कॉर्निया, ये जो कॉर्निया जो है, जो कॉर्निया जो बाहर आउटर वाली ये वाली जो आई है बाहर वाली, वो कन्वर्जिंग की लेंस की तरह बिहेव कर रही है, मतलब ये वाली जो लेंस है उसकी बिहेव कर रही है। और ये जो कॉर्निया है इसका पावर 40 डायोप्टर दे रहा है। And the least converging power of eye lens behind the cornea, मतलब कॉर्निया के पीछे, कॉर्निया के पीछे जो अपना ये वाली लेंस है, कॉर्निया के पीछे ये जो लेंस है वो भी एक ये कन्वर्जिंग लेंस की तरह बिहेव कर रहा है, ये वाला लेंस। और अगर ये कन्वर्जिंग लेंस की तरह बिहेव कर रहा है तो उसका भी पावर दिया 20 डायोप्टर। तो इसके पीछे ये वाला जो लेंस है वो भी एक कन्वर्जिंग की तरह बिहेव कर रहा है। और यहाँ से आ, तुम देख रहे हो यहाँ से ये जो है डायमीटर 20 यहाँ पे ये भी इसके पीछे जस्ट लेंस है, वो भी एक कन्वर्जिंग लेंस की तरह बिहेव कर रहा है और दोनों पास पास है, तो उसका भी पावर दिया हुआ है यहाँ 20 डायोप्टर। तो कहता है using this information distance between the retina and the cornea of eye can be calculated estimated. मतलब जो है डिस्टेंस बिटवीन द, समझना, distance between the retina and the cornea, देखो रेटिना कहाँ है यार, रेटिना यहाँ है जहाँ पे इमेज बनेगा, यहाँ पे इमेज फोकस होगा। तो ये जो है इमेज है, तो यहाँ से कोई पैरेलल बीम आ रही है, पैरेलल बीम आ रही है तो वो कहाँ कन्वर्ज होगी, तो वो कन्वर्ज होगी फोकस पे यार, ठीक है। तो इसका मतलब ये हुआ इन दोनों लेंस के कॉम्बिनेशन का फोकल लेंथ निकालना है। मतलब यहाँ से कोई पैरेलल बीम आ रही है तो वो रेटिना पे यहाँ से कन्वर्ज होगी, तो ये वाली जो है रेटिना है, यहाँ से ऐसे रेटिना है, तो ये जो है focal length of this combination, इन दोनों लेंस को एक लेंस कर दिया मैंने और उसके बाद फोकल लेंथ निकाल लूँ तो वही फोकल लेंथ डिस्टेंस होगा, ठीक है। तो जो वन अपॉन फोकल लेंथ होता है one upon F one plus one upon F two के इक्वल होता है। तो यहाँ से जो टोटल पावर आ जाएगा वो power P one plus P two के इक्वल आ जाएगा। तो पहले वाले का पावर 40 है, दूसरे वाले का प्लस ट्वेंटी है, तो 60 डायोप्टर इन दोनों के कॉम्बिनेशन का पावर आ जाएगा। तो अगर मैं इन दोनों के कॉम्बिनेशन पे power is equal to one upon focal length लगाऊं, अब मैं पूरे कॉम्बिनेशन पे लगा रहा हूँ ये कॉम्बिनेशन, दोनों को जब जोड़ेंगे सिंगल मिलेगा, मैं उस पर लगा रहा हूँ ये, ठीक है। तो यहाँ से जो फोकल लेंथ आ जाएगा वन अपन पावर के इक्वल आ जाएगा, और वन अपन पावर जो है वो सिक्सटी डायोप्टर, डायोप्टर है तो यहाँ मीटर में आंसर आएगा, लेकिन वो सेंटीमीटर में दिया तो हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दूंगा, तो हंड्रेड से मल्टीप्लाई करूँ तो ये कट गया, दैट इज यहाँ से फाइव बाई थ्री, तो फाइव बाई थ्री मतलब वन पॉइंट यहाँ से और टू बच गया, तो वन पॉइंट टू सिक्स सिक्स चलता चलेगा, मतलब वन पॉइंट सिक्स सेवन जो है यहाँ से अपना सेंटीमीटर हो जाएगा, मतलब फाइनल जो है वो ए ऑप्शन सही है, ठीक है ना। आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा।